EPF या Employee Provident Fund को लेके लोगों को हमेशा काफी कंफ्यूजन रहती है और अभी रिसेंटली EPF की टैक्सेशन को लेके भी कुछ नए रूल्स आ गए हैं, तो सारी कंफ्यूजन इस एपिसोड में हम क्लियर करने वाले हैं। और साथ में मैंने एक काफी कॉम्प्रिहेंसिव EPF calculator बनाया है, तो कैलकुलेट करके देखेंगे कि आखिर EPF से हमें रिटायरमेंट पे कितना पैसा मिल जाएगा। नमस्कार, मैं हूं मुकुल, आप देख रहे हैं the asset yogi show. बने रहिए। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि हमारी ऐप आने वाली है। मेरा और मेरी टीम का ऐसा मानना है कि इससे इन्वेस्टिंग काफी सिंपल हो जाएगी। ऐप के लिए आप अर्ली साइन अप कर सकते हैं for discounts and early access. Link नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब EPF की बात करने से पहले मैं आपसे सैलरी स्ट्रक्चर के बारे में बात करना चाहूंगा। देखिए, जनरली ज्यादातर कंपनीज में जो सैलरी मिलती है वो सीटीसी बेसिस पे मिलती है, यानी कि कॉस्ट टू कंपनी बेसिस पे, यानी कि उसमें से हमारे बहुत सारे डिडक्शंस हो जाते हैं। तो जो कंपनी को ओवरऑल कॉस्ट पड़ रही है एक एम्प्लॉय को हायर करने की, उसके हिसाब से हमारी सैलरी होती है। तो ये डिडक्शंस होती हैं हमारी, जैसे कि इंश्योरेंस का जो अमाउंट है वो हो सकता है, मील्स कई जगह पे प्रोवाइड की जाती हैं उसकी कॉस्ट हो सकती है, ग्रेचुटी का अमाउंट हो सकता है। लेकिन एक पोर्शन बहुत ही बड़ा होता है जो काफी बड़ा डिडक्शन का पोर्शन होता है, वो होता है EPF, जिसे हम कहते हैं Employee Provident Fund. वो हमारे सीटीसी का अप टू 24% हो सकता है। अब यहाँ पे बहुत सारी कंपनीज खाली 1800 पर मंथ एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन ले रही होती हैं और खाली 1800 ही अपनी तरफ से भी डाल रही होती हैं। तो ऐसा क्यों होता है? ये एम्प्लॉयर और employee contribution के आखिर रूल्स क्या हैं, मैं आपसे जल्दी ही बात करूंगा। लेकिन उससे पहले हम बात कर लेते हैं कि आखिर ये EPF होता क्या है, इसका पूरा स्ट्रक्चर क्या है। सो, EPF की अगर हम बात करें तो ये एसेंशियली एक रिटायरमेंट प्रोडक्ट है जिसके अंदर हमारी इन्वेस्टमेंट कवर हो जाती है, पेंशन कवर होती है और साथ में इंश्योरेंस भी कवर हो जाती है। तो जब भी कोई एम्प्लॉय एक नई जॉब ज्वाइन करता है तो जो भी एम्प्लॉयर होता है उसको एक आईडी जनरेट करना होता है विद EPFO, यानी कि Employee Provident Fund ऑर्गेनाइजेशन। और EPFO एक UAN बना के देता है एम्प्लॉयर को उस एम्प्लॉय के लिए। UAN की फुल फॉर्म है यूनिवर्सल अकाउंट नंबर। ये एक स्पेशल आईडी होता है फॉर योर EPF account. अब ये जो UAN क्रिएट होता है, अगर बाई चांस आप जॉब को स्विच कर लेते हैं तो आपका ये जो अकाउंट नंबर है ये दूसरे एम्प्लॉयर की तरफ शिफ्ट हो जाता है। तो आपका जो भी provident fund का बैलेंस होता है वो आपका जब आप स्विच करते हैं जॉब को वहां पे ट्रांसफर हो जाता है। आप अपने अकाउंट बैलेंस को इस UAN के थ्रू ऑनलाइन भी चेक कर सकते हैं। अब सवाल उठता है कि आखिर ये किसके लिए कंपलसरी है, कौन सी कंपनीज के लिए कंपलसरी है provident fund का अकाउंट बनाना। तो जो भी कंपनी के एम्प्लॉइज मोर देन 20 होते हैं, यानी कि स्ट्रेंथ मोर देन 20 होती है, उनके लिए ये कंपलसरी है। लेस देन 20 एम्प्लॉइज वाली जो ऑर्गेनाइजेशन है वो वॉलंटरी बेसिस पे रजिस्ट्रेशन करा सकती हैं। अब ये तो हमने कंपनी की बात की, अब एम्प्लॉइज के लिए क्या यहां पे रजिस्ट्रेशन की रिक्वायरमेंट आती है? तो जिन भी एम्प्लॉइज की लेस देन 15,000 रुपीज सैलरी होती है बेसिक प्लस डीए, यानी कि बेसिक प्लस डियरनेस अलाउंस, उनके लिए provident fund का रजिस्ट्रेशन कंपलसरी होता है और जिनकी भी मोर देन 15,000 सैलरी है उनका वॉलेंट्री रजिस्ट्रेशन होता है। तो अब यहां पे एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन और एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन के रूल्स आखिर क्या हैं? अगर किसी की सैलरी लेस देन 15,000 है तो वहां पे जो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन होता है वो 12% ऑफ बेसिक प्लस डीए होता है मिनिमम। अगर एम्प्लॉय स्ट्रेंथ वहां पे मोर देन 20 है तो। अगर एम्प्लॉय स्ट्रेंथ लेस देन 20 है तो वहां पे अप टू 10% तक वो एम्प्लॉय अपना कंट्रीब्यूशन कर सकता है। बात आती है अब एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन की, उस केस में जहां पे लेस देन 15,000 ही अभी सैलरी चल रही है एम्प्लॉय की, उस केस में minimum 12% of basic plus DA employer को भी डालना पड़ता है, यानी कि एम्प्लॉय का जो कंट्रीब्यूशन है उतना ही एम्प्लॉयर को भी मैच करना पड़ता है। अब बात करते हैं जिन एम्प्लॉयज की मोर देन 15,000 सैलरी है, तो पहले तो हमने ये बात कर ही ली कि उनका जो रजिस्ट्रेशन होता है वो वॉलेंट्री बेसिस पे होता है, तो जो pf अपना कटवाना चाहता है वो बोल सकता है अपने एम्प्लॉयर को और उसका वॉलेंट्री रजिस्ट्रेशन कराया जा सकता है। लेकिन अगर ये एम्प्लॉय पहले से ही pf के अंदर रजिस्टर्ड है तो उसका कंपलसरी रजिस्ट्रेशन हो जाता है। और यहां पे कंट्रीब्यूशन कितना कितना होता है, एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन 12% होता है of basic and DA, employer का कंट्रीब्यूशन भी 12% होता है, लेकिन ये 12% से ज्यादा भी हो सकता है। यानी कि अगर कोई एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर म्यूचुअली अग्री करते हैं कि हम ज्यादा भी भर सकते हैं pf के अंदर तो वो कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम ये होती है कि फिर आपकी इन हैंड सैलरी बहुत ज्यादा कम हो जाएगी। सो जनरली बहुत सारी कंपनीज एक स्टैंडर्ड रूल ही बना देती हैं, या तो वो 12% ऑफ बेसिक प्लस डीए सबके लिए काट लेते हैं, या फिर वो जो 15,000 का मिनिमम नंबर है उसका 12% काटना शुरू कर देते हैं। तो 12% ऑफ 15,000 की अगर हम बात करें तो वो हो जाता है हमारा अमाउंट 1800 पर मंथ। इस वजह से ये 1800 पर मंथ का जो नंबर है ये काफी पॉपुलर है। तो काफी सारी कंपनीज ये 1800 पर मंथ एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन ले लेती हैं और एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन भी 1800 पर मंथ हो जाता है। चलिए अब बात करते हैं कि ये जो एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन वाला पैसा है ये आखिर जाता कहां है। अगर हम एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन की बात करें तो जो 12% ऑफ बेसिक प्लस डीए हमारा कलेक्ट हुआ वो सीधा जाता है हमारा EPF account के अंदर सारा का सारा। लेकिन जो एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन वाला पैसा होता है वो हमारा डिवाइड हो जाता है EPF और EPS में। तो जो EPF होता है वो हमारा Employee Provident Fund अकाउंट होता है, जहां पे हमारा जाता है 3.67% अमाउंट, यानी कि 12% में से 3.67% वहां चला गया। और जो EPS में जाता है पैसा वो होता है हमारा 8.33%, यानी कि 12% में से जो बाकी का 8.33% है वो EPS में जाता है। EPS होता है हमारा employee pension scheme. अब देखिए यहाँ पे EPF और EPS के अंदर एक बहुत बड़ा फर्क है। जो हमारा EPF वाला अमाउंट है वो एक रिटायरमेंट अकाउंट के अंदर जा रहा है, वहां पे हमें इंटरेस्ट मिलता है। और ये जो EPS वाली स्कीम है ये एक pension scheme है, इसके ऊपर हमें कोई इंटरेस्ट नहीं मिलता है। तो ये जितना भी हमारा कॉर्पस बनता है उसके हिसाब से हमारी एक मंथली पेंशन, मंथली हमें जो कुछ अमाउंट मिलेगा वो मिलना शुरू हो जाता है इस EPS के अंदर जितना भी हमारा पैसा इकट्ठा होता है। अब यहाँ पे एक और कैच है, EPS के अंदर जो हमारा मैक्सिमम पैसा जाता है उसके ऊपर 1250 रुपीज की कैप लगी हुई है। तो जो बाकी का EPS के अंदर अमाउंट बचा वो हमारा EPF का जो एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन का EPF अमाउंट था उसके अंदर ऐड हो जाता है। तो वो जो 3.67% वाला नंबर था उसके अंदर ये बाकी का EPS वाला अमाउंट भी ऐड हो जाता है। अब घबराइए नहीं, हो सकता है आपको कैलकुलेशन थोड़ी सी मुश्किल लग रही हो, मैं ये सारी की सारी आपको एक्सेल के अंदर कैलकुलेशन दिखाऊंगा और वो आप कैलकुलेटर खुद भी यूज कर सकते हैं। तो अब बात आती है कि ये जो EPS के अंदर हमें पेंशन मिलती है वो कितनी मिलती है। उसका एक सिंपल सा फॉर्मूला है। तो जो हमारी एवरेज 60 मंथ्स की सैलरी होती है वो ले ली जाती है into number of years of service वो ले लिए जाते हैं, उसको अमाउंट को 70 से 70 से डिवाइड कर दिया जाता है, वो हमारी मंथली पेंशन बन जाती है। और यहाँ पे मिनिमम अमाउंट जो होता है वो थाउजेंड रुपीज का होता है और मैक्सिमम ये जो पेंशन जा सकती है वो 7500 पर मंथ की जा सकती है। अब यहाँ पे एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन का जो ये EPF और EPS का हमने पार्ट देखा, इसके अलावा भी दो पोर्शन और होते हैं, वो ओवर एंड अबव होते हैं, जिसके अंदर एक पोर्शन होता है हमारा EDLI, जिसे हम कहते हैं एम्प्लॉइज डिपॉजिट लिंक्ड इंश्योरेंस। इसके अंदर 0.5% ऑफ your basic and DA का चार्ज लगता है और ये एक तरीके से प्रीमियम की तरह भरा जाता है EPFO के अंदर और इससे हमें इंश्योरेंस मिल जाती है एज एम्प्लॉइज। और ये जो इंश्योरेंस का अमाउंट होता है ये अप टू 7 लैक्स का होता है। फिर जो फोर्थ पार्ट होता है एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन का, वो एक और 0.5% का चार्ज लगता है जो एडमिनिस्ट्रेशन चार्जेस होते हैं। तो ये जो 0.5% के EDLI चार्जेस और 0.5% के एडमिन चार्जेस होते हैं, ये ओवर एंड अबव होते हैं जो एम्प्लॉयर को ही बियर करने पड़ते हैं। चलिए अब बात करते हैं टैक्सेशन की, कि pf पे हमारा टैक्स कैसे लगता है। देखिए पहले ही आता था एग्जेम्प्ट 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 कैटेगरी में, यानी कि Investment Stage पे भी कोई टैक्स नहीं, Accrual Stage यानी कि जब हमें इंटरेस्ट मिल रहा होता है हमारे अमाउंट पे उस पे भी कोई टैक्स नहीं, और फिर Maturity Stage में जब हम पैसा अपना निकालते हैं उस टाइम पे भी कोई टैक्स नहीं। लेकिन 2020 और 2022 में कुछ रूल्स चेंज हो गए हैं। अब यहां पे आ गई हैं कुछ limits. Exempt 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 category अभी भी है लेकिन विद लिमिट्स है। तो पहले हम बात करते हैं Investment Stage की। अब Investment Stage में भी हम दो टाइप से अमाउंट डाल रहे हैं, एक है हमारा एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन, दूसरा है हमारा employee contribution. Employee contribution हमारा सेक्शन 80C के अंदर कवर होता है, तो जितना भी अमाउंट हमने डाला एज एन एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन वो सारा हमारा एग्जेम्प्ट हो जाता है अप टू 1.5 लैक्स ऑफ लिमिट। तो जो सेक्शन 80C की ओवरऑल लिमिट है 1.5 लैक्स, उसके अंदर हमारा एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन वाला आ जाता है, उसमें कोई भी चेंज नहीं है। ये पहले भी इतनी ही लिमिट थी, अभी भी उतनी ही लिमिट है। लेकिन जो एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन वाली लिमिट थी हमारी, उसमें कोई भी लिमिट नहीं थी पहले। अब यहां पे लिमिट लग गई है 2020 से। ये लिमिट कितनी है? ये लिमिट है हमारी 7.5 लैक्स की। तो एम्प्लॉयर का contribution total either in the form of EPF and NPS, NPS भी एक और हमारी स्कीम होती है नेशनल पेंशन सिस्टम, तो इनका टोटल मिला के जो लिमिट है वो 7.5 लैक्स की पर एनम है। इससे ऊपर जितना भी अमाउंट होगा वो एज परक्विजाइट से ट्रीट कर लिया जाएगा और उसके ऊपर टैक्स लग जाएगा। तो ये लिमिट हमें समझ में आ गई। चलिए अब बात करते हैं Accrual Stage की। तो जो हमें इंटरेस्ट मिलता है एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन पे और एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन पे, उस पे आखिर अब कितना टैक्स लगता है। पहले हम एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन की बात कर लेते हैं। तो एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन जितना भी EPF के अंदर जा रहा है उस पे हमें जितना भी इंटरेस्ट मिल रहा है उस पे किसी तरीके का कोई टैक्स नहीं है, कोई लिमिट भी नहीं है। तो वो जितना भी हमारा अमाउंट है उस पे किसी तरीके का कोई टैक्स नहीं लगेगा। अब दूसरा आता है एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन। पहले एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन का भी जितना भी इंटरेस्ट बनता था उस पर कोई टैक्स नहीं लगता था, लेकिन अब ये टैक्स लगना शुरू हो जाएगा। 2.5 लाख से ऊपर का जितना भी हम हर साल अमाउंट डालेंगे एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन की फॉर्म में, उसके ऊपर हमारा टैक्स लग जाएगा। अब तीसरी स्टेज आती है हमारी मैच्योरिटी की। तो मैच्योरिटी में हमारा जितना भी अमाउंट हम निकालते हैं उस पर कोई टैक्स नहीं लगेगा अगर हमारी 5 इयर्स ऑफ कंटिन्यूअस सर्विस है तो, इसके अंदर कोई चेंज नहीं है। चलिए अब बात करते हैं EPF का। अगर हमें अमाउंट विड्रॉ करना है किसी केस में तो हम कितना कर सकते हैं, कब कर सकते हैं और कैसे कर सकते हैं, इस पे भी लोगों के काफी सारे सवाल होते हैं। तो देखिए, पहले तो हम ये समझ लें कि ये जो EPF का प्रोडक्ट है ये एक रिटायरमेंट प्रोडक्ट है। सरकार आपको आसानी से पैसा यहाँ पे निकालने नहीं देगी। तो किन केसेस में हम यहाँ पे पैसा निकाल सकते हैं? हम 100% पैसा विड्रॉ सिर्फ दो ही केस में कर सकते हैं। पहला, हम रिटायरमेंट पे पैसा निकाल सकते हैं, यानी कि मैच्योरिटी पे निकाल सकते हैं। दूसरा, अगर हमारी जॉब चली जाती है या किसी वजह से हम अपनी जॉब छोड़ देते हैं तो after 2 months of unemployment हम अपना 100% पैसा निकाल सकते हैं। तो ये सिर्फ दो ही केसेस हैं जब हम 100% विड्रॉल कर सकते हैं। फिर हम 75% विड्रॉल कर सकते हैं अगर हमारी अनएम्प्लॉयमेंट को एक महीने से ज्यादा हो जाता है तो। फिर हम 90% पैसा निकाल सकते हैं जब हम रिटायर होने वाले हैं। तो after 54 years of age retirement में अगर आपका एक ही साल बचा हुआ है तो हम पैसा अपना निकाल सकते हैं। फिर कुछ पार्शियल विड्रॉल लिमिट्स भी हैं स्पेशल केसेस के लिए। परचेज या कंस्ट्रक्शन ऑफ हाउस के लिए आपको कुछ लिमिट मिल सकती है, लोन रीपेमेंट के लिए मिल सकती है, कोई क्रिटिकल इलनेस हो जाती है फैमिली के अंदर उसके लिए कुछ पैसा आप निकाल सकते हैं। अगर आप अपने बच्चों की मैरिज या हायर एजुकेशन करना चाहते हैं उसके लिए भी आप पार्शियल विड्रॉल कर सकते हैं। और ये जितने भी आपको विड्रॉल करने हैं इसके लिए आप EPFO की वेबसाइट पे जा सकते हैं जहां पे आपको ये सारी लिमिट्स मिल जाती हैं और वहीं पे जाके आप अपना ऑनलाइन क्लेम भी डाल सकते हैं। चलिए अब हम एक्सेल पे चलते हैं, कैलकुलेशन करके देख लेते हैं कि अगर हम EPF में पैसा डालते हैं तो आखिर हमारा टोटल कॉर्पस कितना बन जाएगा at the time of retirement. तो यहाँ पे मैंने कुछ एजम्पशंस पकड़ी हैं, तो ये येलो कलर से आप जो सेल्स देख रहे हैं इसके अंदर आप चेंजेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने प्रेजेंट एज पकड़ ली है 24 इयर्स की, तो इसका जो भी आपकी एज है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर रिटायरमेंट एज मैंने पकड़ ली है 58 इयर्स की। Current salary basic plus DA की मैंने यहाँ पे एजम्पशन ली है 30,000 पर मंथ। अब ये सीटीसी अमाउंट नहीं है, ये हमारा खाली बेसिक प्लस डीए जो पर मंथ है उतना ही अमाउंट है। तो हो सकता है एक्चुअल जो हमारी सैलरी हो वो इससे डबल हो।
एक्सपेक्टेड एनुअल इंक्रीज मैंने यहाँ पे पकड़ा है टेन परसेंट का। अब देखिए, जब हम जॉब करते हैं तो ऐसा तो है नहीं कि हम लाइफ टाइम सेम ही सैलरी पे जॉब करेंगे, हमारा इंक्रीमेंट भी होता है और हमारे प्रमोशंस भी होते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक एवरेज पकड़ ली है टेन परसेंट इंक्रीमेंट पर एनम की। फिर मिनिमम सैलरी फॉर pf होती है हमारी फिफ्टीन थाउजेंड पर मंथ की। अगर आपकी ऑर्गेनाइजेशन में फिफ्टीन थाउजेंड पर मंथ के हिसाब से EPF कैलकुलेट होता है तो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं ड्रॉप डाउन में येस। अगर आपका फुल सैलरी पे EPF कैलकुलेट हो रहा है तो आप इसे नो छोड़ सकते हैं। फिर हमारी यहाँ पे कुछ एजम्पशंस और आ गई हैं। एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन हो गया हमारा बारह परसेंट का, एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन का EPF में चला गया हमारा three point six seven percent और EPS में हमारा चला गया eight point three three percent. Interest rate की एजम्पशन मैंने अभी पकड़ रखी है eight point one five percent per annum की। तो जो भी आपका करंट EPF का Interest Rate चल रहा है, अगर आप इसे फ्यूचर में यूज कर रहे हैं तो उस टाइम पे आप इसको चेंज भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम एक बार नीचे आ जाते हैं अपने रिजल्ट्स सेक्शन में। एक चीज मैं आपको यहाँ पे हाईलाइट करना चाहूंगा। अब देखिए यहाँ पे EPS का जो अमाउंट है ये वन टू फाइव जीरो का अमाउंट है, इस पे बेसिकली कैप लग गई है। स्टार्टिंग में ही मैंने आपको बताया था कि वन टू फाइव जीरो की हमारी यहाँ पे कैप लग जाती है, यानी कि हर महीने मैक्सिमम EPS के अंदर जो अमाउंट है वो खाली वन टू फाइव जीरो का ही जा सकता है। और बाकी का जो इसके अंदर हमारा अमाउंट बचा, देखिए ट्वेल्व परसेंट ऑफ अगर हम अपनी सैलरी निकालें बेसिक की, तो वो हमारा अमाउंट बन रहा है थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड में से वन टू फाइव जीरो अगर हमारा EPS में चला गया तो बाकी का जो अमाउंट बचा वो हमारा EPF ऑफ एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन के अंदर ऐड हो गया। तो अगर हम इन दोनों पोर्शंस को ऐड करके देखेंगे तो ये हमारा थर्टी सिक्स हंड्रेड ही अमाउंट बनेगा। तो एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन हो गया हमारा थर्टी सिक्स हंड्रेड और एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन भी हो गया हमारा थर्टी सिक्स हंड्रेड का। फिर हम यहाँ पे अपनी सारी कैलकुलेशन देख सकते हैं कि हमारा ये कॉर्पस कैसे कैसे बनता जा रहा है। आपको ये मंथ वाइज कॉर्पस की कैलकुलेशन मिल जाएगी। हर साल के एंड में आपका टोटल कितना पोर्शन बना ये मैंने डार्क ग्रीन कलर से यहाँ पे हाईलाइट कर दिया है। तो अब यहाँ पे हम नीचे आते जाते हैं, जहां पे अब ये अमाउंट बाद में जीरो हो जाएंगे, वहां पे हमें अपना टोटल अमाउंट का कॉर्पस मिल जाएगा। ये देखिए थर्टी फोर इयर्स के बाद, यानी कि ट्वेंटी फोर से किसी ने अमाउंट अपना डालना शुरू किया, ट्वेंटी फोर की एज से फिफ्टी एट उसकी जो थी वो रिटायरमेंट एज थी, तो टोटल उसने थर्टी फोर इयर्स के लिए इन्वेस्ट किया। तो EPF और EPS का जो टोटल कॉर्पस बन गया वो पांच करोड़ से भी ज्यादा बन गया। अगर आप यहाँ पे टोटल इन्वेस्टमेंट देखेंगे तो वो करीब तीस लाख के आसपास ही हुई होगी, लेकिन ये हमारा जो कॉर्पस है ये काफी बड़ा बन गया। यहाँ पे बेसिकली कंपाउंडिंग हमारी काफी ज्यादा हो जाती है, इंटरेस्ट का जो पोर्शन होता है वो इतने सालों में काफी ज्यादा बड़ा अमाउंट हो जाता है। अब इस टॉपिक से रिलेटेड आपके जो भी सवाल हैं वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हम उनको डेफिनेटली यूट्यूब शॉर्ट्स और इंस्टाग्राम रील्स में कवर करने की कोशिश करेंगे। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ। I am sure EPF को लेके उनके जो भी डाउट्स हैं डेफिनेटली क्लियर होंगे।